गर्मियों का एक बेहद फ़ायदेमंद फल, जिसको हम लोग जानते हैं बेल के नाम से। कुछ लोग बिल्व बोलते हैं, कुछ लोग इसको श्रीफल के नाम से भी जानते हैं। अलग अलग प्रांतों में इसके कई सारे नाम भी हैं, पर ज़्यादातर हिंदी में यही नाम प्रचलित हैं। इंग्लिश में हम लोग वुड एप्पल बोलते हैं और कुछ लोग इसको स्टोन एप्पल भी बोलते हैं। बेहद फ़ायदेमंद। पूरी गर्मियों अगर आपने एक गिलास शरबत इसका रोज़ पिया तो आप भी इसके मुरीद हो जाएंगे। ये मैं अपने अनुभव से कह रही हूँ। तीन साल पहले तक मैंने कभी नहीं पिया था, पर तीन साल पहले जब पीना शुरू किया तो इतने सारे फ़ायदे मिले कि अब तो लगता है कि हाँ, गर्मियाँ तो बेल के शरबत के बिना अधूरी हैं। रोज़ एक गिलास मिल जाए तो बस तपती हुई गर्मी में मिलती है ठंडक। आज मैं आपको इस बेल के और बेल के निकले हुए कचरे से आपको बताऊंगी पूरे के पूरे छः फ़ायदे। जिन फ़ायदों को देखने के बाद आप अगर इस्तेमाल नहीं करते तो आप भी इस्तेमाल करना पक्का शुरू कर देंगे। नमस्कार, Wasty Besty पर आप सभी का ढेर सारा स्वागत इसी बेल के और बेल के वेस्ट के पूरे फ़ायदों के साथ। देखिए, सबसे पहला फ़ायदा तो हमारे स्वास्थ्य के लिए ही है। हमारा स्वास्थ्य है तो सब कुछ है। तो आपसे वही रिपीट करूँगी जो पहले कहा, आपने अगर बेल का शरबत नहीं ट्राई किया तो एक बार ट्राई करिए। सबसे सस्ता, सबसे फ़ायदेमंद और टेस्ट तो इतना एग्जॉटिक कि आप मुझे लगता है पक्का पसंद करेंगे। पर कंडीशन यही है कि आपका फल बिल्कुल पक्का होना चाहिए। आप मार्केट से लेंगे, अगर आपको अनुमान नहीं है तो आपको दुकान वाले बता देंगे कि ये फल पका है, ये आप पहले तोड़ेंगे। बहुत सारे लोग इसका जूस नहीं पीते क्योंकि उनको लगता है कि हाइजीनिक नहीं है। तो आपको बाहर पीने की ज़रूरत क्या है? आप साबुत बेल लाइए, घर में निकालिए अपना ताज़ा ताज़ा और इस जूस के ढेर सारे फ़ायदों का आनंद उठाइए। तो ये बहुत बड़ा फ़ायदा बेल का। अब चलते हैं Baelwaste की तरफ। जब आप बेल का शरबत पिएंगे तो पीछे से निकलेंगे ये baelkechhilke। ये छिलके आपके पौधों को मरने से बचा सकते हैं। अब आप सोचेंगे भला ये छिलके पौधों को मरने से कैसे बचा सकते हैं? तो इन छिलकों को आप सुखा के इस तरह से अपना कूट के रख लीजिए और इनका जो कचरा होगा ना, ये कचरा हमारा पौधों के मल्च के काम आएगा। पौधों में मल्चिंग हम लोग क्यों करते हैं आप सभी को पता है। ज़्यादा गर्मी में, ज़्यादा सर्दी में पौधों को बचाने के लिए हम लोग करते हैं मल्चिंग। बहुत बेहतरीन मल्चिंग होती है अपने इन छिलकों की। तो हो गया ना, बहुत बड़ा फ़ायदा आपके पौधों के लिए। पर हाँ, छिलकों को इस्तेमाल करने से पहले धुलना बहुत ज़रूरी है। तीसरा फ़ायदा देखिए, मुफ्त की मिल गई हमें बहुत फ़ायदेमंद पौधों के लिए ठंडी ठंडी फर्टिलाइज़र, जो कि आप अपने इस जून की गर्मी में पौधों को देंगे तो आपके पौधे बहुत हेल्दी रहेंगे। आपको कोई टेंशन नहीं होगी कि खाद की वजह से आपके पौधे जल गए। चौथा फ़ायदा, ये जो कटोरी नुमा ये छिलके निकलेंगे, इनमें आप सीडलिंग कर सकते हैं।
पांचवा फ़ायदा देखिए, इन्हीं बेल के छिलकों से मैंने कितनी खूबसूरत सी हैंगिंग्स बनाई हैं। काटने के समय मैंने थोड़ा सा केयरफुली चाकू से काटा तो देखिए कितने अच्छे से इसमें ना अपने पौधे रख सकते हैं। नीचे मैंने चाकू से ड्रेनेज होल बना दिया, डायरेक्टली मिट्टी भर के भी इसमें लगा सकते हैं, पर मैंने प्लास्टिक की बॉटल में पौधे लगा के रखे हैं जिससे कि ये ज़्यादा दिन तक हमारे टिकाऊ रह सकें। सीधे मिट्टी भरेंगे, पानी डालेंगे तो जल्दी टूटेंगे, पर ऐसे ये बहुत ज़्यादा दिन तक टिक सकेंगे। तो हो गई ना फ्री की अपनी बहुत खूबसूरत सी हैंगिंग्स। ये सब फ़ायदे शायद आपने कहीं नहीं देखे होंगे, पर मेरे इस कबाड़ भरे गार्डन में आपको वो हर चीज़ मिलेगी जिस चीज़ के बारे में आपने सोचा नहीं होगा कि इतने खूबसूरत तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। छठवां फ़ायदा देखिए, ये तो सबसे खूबसूरत है। आप इनसे बना सकते हैं अपनी चिड़ियों के लिए घोंसले। आप अपनी बालकनी में इधर उधर इनको कुछ लटका दीजिए, चिड़ियाँ इनमें अपना घरौंदा बनाएंगी, आपके छिलकों का एक बेहतरीन इस्तेमाल भी हो गया और कुछ चिड़ियों का घर भी बस गया। इससे खूबसूरत फ़ायदा तो हो ही नहीं सकता। हल्के भी और मजबूत भी। जब आप इनको टांगेंगे तो ये वज़न में बहुत हल्के और मजबूत भी बहुत होते हैं। जैसे कि इसका नाम है अपना वुड एप्पल या स्टोन एप्पल, तो उसी तरीके से ये मजबूत भी होते हैं। इन छः फ़ायदों में से आपको फ़ायदा कौन सा पसंद आया ज़रा बताइएगा एक लाइन में। और अगर वीडियो पसंद आए हो तो लाइक करिए, चैनल का हिस्सा बनने के लिए बेल आइकन दबाइए और इंतज़ार करिए किसी अगले वीडियो का। धन्यवाद।